देश में पिछले कुछ दिनों से कोरोना के मामले घट रहे हैं। लगातार घटते मामले इस ओर संकेत दे रहे हैं कि शायद देश में कोरोना की दूसरी लहर का पीक आ चुका है या फिर अगले कुछ दिन में आने वाला है। हालांकि कोरोना की दूसरी लहर खत्म होने वाली है, ये कहना अभी जल्दबाजी होगी, क्योंकि कई ऐसे राज्य हैं जहां कोरोना के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। इनमें वो राज्य शामिल है जहां हाल ही में चुनाव संपन्न हुए हैं। 6 मई को देश में 4.14 लाख नए मामले सामने आए। इसके बाद से रोज आने वाले नए मामले लगातार घट रहे हैं। हालांकि 30 अप्रैल को देश में पहली बार 4 लाख से ज्यादा केस आने के बाद भी नए केसेज की संख्या में गिरावट आई थी, लेकिन ऐसा पहली बार हुआ है जब 7 दिन के औसत पर रोज आने वाले नए केसेज की संख्या में गिरावट देखी जा रही है। सात दिन के औसत पर रोज आने वाले केस लेने पर दिन विशेष में केस में होने वाली कमी या उछाल एडजस्ट हो जाता है। सात दिन के औसत के हिसाब से देखें तो मई को सबसे ज्यादा 3.92 लाख नए केस आए। उसके बाद से ये लगातार घट रहे हैं। ए, से, से, ते, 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 जे, ते, जे। पिछले दो महीने में पहली बार सोमवार को नए केस से ज्यादा रिकवर हुए मामले सामने आए, यानी दो महीने बाद एक्टिव केसेज बढ़ने की जगह घटे। अप्रैल के अंत में हर रोज एक लाख एक्टिव केस बढ़ रहे थे। मई में ये तेजी से घटे हैं। यहां तक कि अब रोज एक्टिव केस के आंकड़े में दस हजार से भी कम की बढ़त हो रही है। रविवार को एक्टिव केस का जो आंकड़ा सैंतीस लाख को पार कर गया था, अब उसमें भी गिरावट शुरू हो गई है। रोज आने वाले नए केसेज की संख्या जब गिरनी शुरू हुई तो कहा गया कि टेस्टिंग घटने की वजह से ऐसा हो रहा है, लेकिन पिछले कुछ दिनों से रोज 18 लाख के आसपास टेस्टिंग हो रही है। इसके बाद भी रोज आने वाले केसेज में गिरावट देखी जा रही है। कोरोना की दूसरी लहर में जिस बात की सबसे ज्यादा चर्चा रही वो है पॉजिटिविटी रेट, यानी जितने टेस्ट हो रहे हैं उनमें से कितने फीसदी टेस्ट पॉजिटिव आ रहे हैं। कोरोना की पहली लहर में ये पॉजिटिविटी रेट हमेशा पांच परसेंट और सिक्स परसेंट के बीच बना रहा, लेकिन दूसरी लहर के दौरान ये लगातार बढ़ता रहा, यहां तक कि ये बढ़कर बीस फीसदी को भी पार कर गया। कुछ राज्यों में तो ये चालीस फीसद को भी पार कर गया है। पॉजिटिविटी रेट ये पता चलता है कि अगर टेस्ट बढ़ाए गए तो संक्रमण के मामले और बड़े स्तर पर आ सकते हैं। पॉजिटिविटी रेट ज्यादा होना इस ओर भी संकेत देता है कि संक्रमण के फैलने की दर बहुत ज्यादा है। पूरे अप्रैल महीने में ये बढ़ता रहा। मई के पहले हफ्ते में पॉजिटिविटी रेट बढ़कर बाईस साल फीसद तक पहुंच गया था। इसके बाद इसमें गिरावट शुरू हुई है। अब ये गिरकर बीस एक परसेंट पर आ गया है। Bureau report, news world India.